Hello friends, welcome to our channel. मैं हूं मिष्टी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल swatarupa misti। आज की हमारी संडे स्पेशल रेसिपी है स्ट्रीट स्टाइल ghugni.
ये देखिए, ये दिखने में एकदम स्ट्रीट स्टाइल है ना, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसको तैयार करना है। सबसे पहले हम एक प्रेशर कुकर में डेढ़ लीटर पानी लेंगे, फिर इसमें डालेंगे मटर, जिसको हम ओवरनाइट भिगो के रखे थे। और मटर को हमेशा धो करके ही भिगोना है, नहीं तो कभी-कभी प्रेशर कुक्ड होते समय पानी में बबल्स आ जाती है और एक बदबू भी निकलती है। हम ghugni में यही पानी यूज़ करेंगे, इसीलिए ये बात ध्यान देना ज़रूरी है। अब हम इसमें डालेंगे मटर के अनुसार नमक, हल्दी, एक टमाटर और एक लाल मिर्च तोड़ के। फिर इसको थोड़ी सी चला के ढक देंगे। अब हम इसको सात सीटी आने तक पकने देंगे। करीब दस मिनट के अंदर ही सीटी आने लगेगी। सात सीटी आने के बाद हम इसको एक साइड में रख देंगे। जब तक ये अपनी प्रेशर छोड़ते हैं तब तक हम हमारी मसाला तैयार कर लेंगे। पहले कढ़ाई में तेल डाल के इसमें हम आलू फ्राई कर लेंगे। आलू में थोड़ी सी हल्दी और नमक डाल के कलर आने तक फ्राई करेंगे। जब इसमें कलर आ जाए तब हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें दो टेबलस्पून जीरा डालेंगे। फिर हम डालेंगे एक स्लाइस किया हुआ अनियन। जब ये थोड़ी पक जाए तब हम इसमें डालेंगे एक पेस्ट, जिसमें हम ली है दो green chilli, half tablespoon cumin seed, one inch ginger और फोर गार्लिक क्लोव्स। मसाला अच्छी तरीके से मिल जाने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी और नमक और इसको करीबन फाइव मिनट्स तक भूनेंगे। ओह, और एक इम्पॉर्टेंट बात, जब भी हम कोई स्ट्रीट स्टाइल फूड बनाएंगे तब हम घर की सबसे पतला सा कढ़ाई लेंगे, क्योंकि स्ट्रीट वालों के पास जो ओवन होता है उसमें से बहुत आग निकलते हैं और तेल हमेशा बहुत गर्म रहती है, इसीलिए उस खाने में एक अलग टेस्ट आती है। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जो कि है जावित्री और जायफल पेस्ट, जिससे हमारी ghugni में एक अलग टेक्सचर आएगी। लेकिन ये हाफ टी स्पून की ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मैं यहाँ पे दो सौ पचास ग्राम मटर में हाफ टी स्पून डाल रही हूँ, आप इस क्वांटिटी में ही डालिए। जावित्री और जायफल देने के बाद दो से तीन मिनट हम इसको भूनेंगे।
फिर हम जाएंगे मटर के पास। ये देखिए मटर एकदम गल चुकी है। अब हम मटर को एक कटोरी में निकाल के साइड में रख देंगे और पानी को भी अलग करके रख देंगे।
अब हम इसमें आलू और मटर डाल देंगे।
और पहले हम सब कुछ में ही नमक डाले थे, इसलिए यहाँ पे मैं चेक करके ही नमक डाल रही हूँ। आप भी चेक करके ही नमक डालें। मुझे यहाँ पे वन टीस्पून की ज़रूरत हुई है। अब हम मटर को कुक किया हुआ पानी तीन कप इसमें डाल देंगे। अब इसको हाई फ्लेम में ही टेन मिनट्स पकने देंगे। फिर एक बार चला के लो फ्लेम में फाइव मिनट के लिए छोड़ देंगे। फाइव मिनट के बाद हम गर्मा गर्म इसको सर्व करेंगे और प्लेटिंग के बाद हम इसको गार्निशिंग करेंगे। गार्निशिंग के लिए हम यहाँ पे ली है थोड़ी सी प्याज, चॉप्ड की हुई ग्रीन चिली, एक पिंच ऑफ भुना हुआ जीरा पाउडर, एक पिंच ब्लैक सॉल्ट, फिर थोड़ी सी नींबू का रस, थोड़ी सी ग्रेटेड एग और थोड़ी सी भुजिया डाल देंगे और इसको हम ब्रेड के साथ परोसेंगे।
swatarupa misti की हर एक रेसिपी डिटेल में जानने के लिए आप हमारी ब्लॉग चेक कर सकते हैं। हमारे बारे में और जानने के लिए आप हमें इंस्टा पेज में भी फॉलो कर सकते हैं। और हमेशा की तरह अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, हमसे कुछ कहना हो तो कमेंट कीजिए और ऐसे आने वाले वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए।